देश के छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर आज उपचुनाव कराया गया। वोटिंग का काम पूरा हो चुका है। अब सभी की नजरें 8 सितंबर को होने वाली काउंटिंग पर हैं। तो किस किस सीट पर हुआ मतदान और किसकी प्रतिष्ठा लगी है दांव पर, देखते हैं ये इंडिया गठबंधन बनने के बाद अब उसकी पहली परीक्षा का समय आ गया है, क्योंकि इंडिया गठबंधन बनने के बाद पहली बार छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर चुनाव हुआ है। वोटिंग का काम पूरा हो चुका है। 8 सितंबर को काउंटिंग होनी है। सभी सात सीटों पर इंडिया गठबंधन और एनडीए के बीच सीधी लड़ाई है। झारखंड, केरल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल की एक एक और त्रिपुरा की दो सीटों पर वोटिंग कराई गई है। सबसे ज्यादा वोटिंग त्रिपुरा में और सबसे कम यूपी की घोसी सीट पर हुई है। यूपी की घोसी सीट पर चौवन प्रतिशत के करीब मतदान हुआ तो उत्तराखंड की बागेश्वर सीट पर करीब उनसठ प्रतिशत, झारखंड की डुमरी सीट पर सड़सठ प्रतिशत, केरल की पुतुपल्ली में पिछहत्तर प्रतिशत, पश्चिम बंगाल की धूपगुड़ी में उनासी प्रतिशत और त्रिपुरा की धनपुर में चौरासी फीसदी, बक्सनगर में सबसे ज्यादा नवासी प्रतिशत के करीब वोटिंग हुई। वोटिंग पूरी तरह से शांतिपूर्वक हुई। त्रिपुरा में लेफ्ट और कांग्रेस की ओर से बीजेपी पर धांधली के आरोप लगाए गए तो घोसी सीट पर सपा उम्मीदवार सुधाकर सिंह ने आरोप लगाया कि अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को वोट डालने से रोका जा रहा है। तो दूसरी ओर बीजेपी उम्मीदवार दारा सिंह चौहान ने कहा कि चुनाव पूरी तरह से शांतिपूर्ण और निष्पक्ष हुआ है। घोसी सीट पर चुनाव दारा सिंह चौहान के इस्तीफे के चलते हुआ। इस बीच चुनाव आयोग की ओर से भी कहा गया कि कहीं से कोई अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली है। db live ki report.